नमस्कार दोस्तों, मैं हूं arpita, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल में। आज मैं आपको ये बताऊंगी कि चांदी गलाई कैसे जाती है। आज मैं आपको लाइव दिखाऊंगी कि चांदी गलाई कैसे जाती है। मैं भी पहली बार देख रही हूँ, तो मैंने सोचा आपके साथ भी लाइव शेयर करती हूँ। तो चलिए मैं आपको बता दूं कुछ इसमें कि अगर आप किसी भी सुनार की दुकान पे जाते हैं तो ही आपका गलाने का process होता है, क्योंकि अगर आप डायरेक्ट गलाने के लिए जाते हैं तो कोई नहीं लेगा, उसको गलाएगा नहीं। तो आपको किसी भी सुनार की दुकान से ही होके जाना पड़ेगा। तो मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो में मैंने दिखाया है कि मैं कुछ चांदी जो कि काली पड़ गई है, अब मैं उसको यूज़ नहीं करती हूँ, तो मैं उसको गलाने के लिए लेके तो चलिए मैं इसका process आपको बताती हूँ। सबसे पहले देखिए, इसमें चांदी को ना ब्रेक कर लिया जाता है, छोटे-छोटे टुकड़े में, पीसेस में तोड़ लिया जाता है। देखिए इसको पीट पीट के पतला कर दिया जाता है ताकि ये आपके जो गढ़िया होता है, जो खांचा होता है, उसमें आसानी से आ सके। देखिए ये गढ़िया होता है, ये खांचा होता है जिसके अंदर रख के इसको आग में जलाया जाता है। तो ये जो इसमें सोना चांदी दोनों गलाए जाते हैं। अच्छा ये देखिए, ये देखिए ये गलाई के चार्ज हैं, जैसे चांदी गलाई प्रति किलोग्राम साठ रुपये, चांदी टंच चार ग्राम दस रुपये, इस तरह आपको गलाई के भी चार्ज देने पड़ेंगे जिस हिसाब से आपका जो भी जो भी सोना या चांदी जिस ग्राम में गल रहा होगा। और इसके बाद ये देखिए गढ़िया में रखने के बाद इसको देखिए आग में, इसको भट्ठी बोलते हैं, जिस भट्टी में इसको गलाया जाएगा, भट्ठी है, इसमें रख दिया गया है। अब इसमें देखिए हीट लगाई जाएगी और जो हीट होगी वो देखिए इसमें कोयला डाल के ये भट्टी है और इसमें मतलब जो हीट होती है वो एक हज़ार डिग्री सेल्सियस, मतलब लगभग इसी के आसपास होती है। इस सेल्सियस पे चांदी गलाई जाती है, मतलब मुझे जहाँ तक पता है। अब देखते हैं कितना टाइम लगेगा, थोड़ा सा टाइम तो लगता ही है क्योंकि ये अपने एक टेम्परेचर पे आने के बाद ही पिघलती है। तो देखते हैं ये कितना टाइम लगता है। और ये देखिए गढ़िया जो होता है, जिसको ये लोग गढ़िया बोलते हैं, मैंने इनसे पूछा भी इसको क्या बोलते हैं, इसको गढ़िया बोलते हैं जिसमें रख के गढ़ा जाता है, चांदी को पिघलाया जाता है। ये छोटे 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 गढ़िया हैं, ये देख रहे हैं आप। और और भी हैं, और भी हैं, देखिए आपको दिखाती हूँ, और भी हैं। ये देखिए यहाँ पे भी हैं। और।
तो ये भट्टी चांदी को पिघलाने का काम कर रही है। इसमें चांदी और सोना दोनों इस गढ़िए में रख के पिघलाया जाता है। इसका अपना एक टेम्परेचर होता है, उसी टेम्परेचर पे ये अपना लिक्विड फॉर्म में आती है। तो अभी मैं इसमें आपको melting process भी दिखाऊँगी और देखिए इसमें बीच बीच में इसको मिक्स भी किया जाएगा। जो जो चांदी पिघल रही है उस, उसको अच्छे से मिक्स भी किया जाता है। अच्छे से पूरी तरह से लिक्विड रूप में जैसे जैसे वो आता जाएगा वैसे वैसे उसको हल्का हल्का ये देखिए मिक्स भी किया जाएगा। देख रहे हैं आप? तो अब ये शायद इसका process हो गया है। ये अच्छे से मेल्ट हो गया है, पूरा लिक्विड फॉर्म अपना आ, आ चुका है। और देखिए इसमें ना, ये देखिए इसका जो ये खांचा है इसको साफ़ कर रहे हैं, इसमें ही इसको पुट करेंगे, इसमें ही इसको रखेंगे, अब इसमें डालेंगे। तो ये देखिए melting process हो गया है। अब इसको एक लोहे के कटोरा, वो जो मैंने आपको दिखाया उसको लोहे का कटोरा है वो आ, उसका ये देखिए सोडा आपने देखा, सोडा इसमें डाला गया। इससे melting अच्छी होती है, जो थोड़ी बहुत रह जाएगी वो भी अच्छे से melting हो जाएगी, उसका मेल्ट हो गया है। अब ये जो है देखिए इसको मिक्स किया जा रहा है, इसको बराबर से इसको अच्छे से प्रॉपरली इसको मिक्स किया जा रहा है। इसमें जिसको इसको आप कुछ लोग इसको सुहागा पाउडर भी बोलते हैं। ये melting का काम करता है, ये गलाने में अच्छे से यूज़ किया जाता है, अच्छे से इसमें सोना चांदी अच्छे से गल जाता है, लिक्विड फॉर्म में आ जाता है। इसके बाद इसको ये वीडियो सिक्योरिटी पर्पज़ से दिखाई नहीं जाती है, सोने चांदी गलाने की जो वीडियोस होती हैं वो सिक्योरिटी पर्पज़ की वजह से दिखाई नहीं जाती है। बट मैं अपनी थोड़ा सा इसको मेल्ट करने आई थी, थोड़ा सा मैंने आपको दिखाया भी था पिछली वीडियो में, तो मैंने सोचा आपको भी थोड़ा सा लाइव दिखाते हैं, अच्छा लगेगा, कुछ जानने को कुछ सीखने को मिलेगा। तो चलिए शायद melting process हो गया है। अब ये जो कटोरा है ये लोहे का कटोरा है, हैंडल वाला देख रहे हैं आप, इसको साफ़ कर लिया गया है। अब इसमें जो लिक्विड पिघल गया है उसको इसमें डालेंगे, ये देखिए, और इसमें देखिए सोडा डाल देंगे, इससे ये फिर से एक शेप ले लेगा, मेल्ट हो जाएगा। देख रहे हैं आप, इसमें सोडा डाला गया है। अब ये मेल्ट हो गया है पूरी तरीके से और अब एक एक बोलते हैं ना क्या रेक्टेंगल शेप में आ जाएगा। अभी आप देखिएगा बिल्कुल ये देखिए ईंट है, ये ईंट की तरह दिखाई दे रहा है, एक silver ब्रिक जिसको बोलते हैं, चांदी का ईंट तैयार हो गया। अब इसको देखिए पानी में डाल रहे हैं ताकि अच्छे से ठंडा हो जाए।
ठीक है, अब ये देखिए हमारा ईंट तैयार हो गया, चांदी का ईंट तैयार हो गया। इसमें थोड़ा सा टुकड़ा लेके जो कि कितना इसमें शुद्धता है इसकी जांच करते हैं। देखिए छोटा सा टुकड़ा लिया गया है, ये जांच करने के लिए होता है कि कितना शुद्ध है, इसका टंच फॉर्म मिलता है। तो आई होप कि आपको ये वीडियो देखने में काफ़ी मज़ा आया होगा और काफ़ी अच्छा लगा होगा कि आपके जो चांदी होते हैं वो कैसे पिघलाए जाते हैं, इसकी जानकारी आपको मिली होगी। तो चलिए, अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो इसको लाइक करिएगा और शेयर करिएगा, और अगर आप चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। मेरी सारी वीडियो जानकारी की होती हैं, तो आप जानकारी लेते रहिए, अपने ज्ञान को बढ़ाते रहिए और अपने आप को स्मार्ट बनाइए। आप सभी को धन्यवाद।